तो हम बहुत जो के लेट पड़ गए थे यूटूब में रेगुलरी अपडेट दे नहीं पा रहे थे तो आपके लिए एक बार फिर से हमारा कूरियर जड़ा डिले हो गया था तो बहुत सारे जो टूल है हमारे पास आए है तो आप जितने भी टूल देख रहे हो सब का हम अ वीडियो लेकर आएगे सबका गीववे भी लेकर आएगे तो आप चैनल पर बने रहे हैं और आप सपोर्ट करते रहे हैं तो यह देखें 3D स्कूरूड्राइवर है 2D है जो के कैनली की तरफ से आए हमको और यह जो के हमको कूरियर में भी बापस से बता रहा हूं के लेट जो टूल है कोई बनाता नहीं है पर वो एक्सपेंसिव होते है पर कॉलिटी में और A2Z चीज में वो नंबर वन है तो यह जो के कैनली का आई पींच है जो को इसका नाम है यह जो के IC का स्टेंड है मधरबोर्ड हो गया जितने भी हमारे मधरबोर्ड हो गये नहे वाले तो इसमें देखे 100% QR को बेक साइड में लगा हुआ है और आगे देखे आई पींच है किस तरीके से यह स्टेंड आएगा वो भी है और क्या है उसके features side by side दिये हुए है तो चलिए बाते तो बहुत हो गई तो अब हम इसे unboxing करते है और इस वीडियो को skip मत करना जो भी जिसक तो टूल का जादा से जादा knowledge चाहिए तो हमने इसको कुछ नया try किया इस वीडियो में तो आप देखना और आप हमको review भी देना comment में के यह वीडियो आपको कैसा लगा और आपको इस stand भी कैसा लगा ठीक है तो चलिए अब इसे हम निकालते हैं तो मैं इसके लिए इसका poly product है वो आप तक पहुच जाए product इसलिए मैं इसको पूरा नहीं निकालता हूँ तब वीडियो पे बने रहे हैं तो यह देखिए हमारा जो के stand है वो अच्छी तरीके से form में packed आता है यानि transportation में भी कोई दिक्कत नहीं होगी और इसका देखिए packaging भी बहुत good quality में दिया उससे यह unique stand है तो चलिए मैं आपको तो zoom करके मैं आपको बताता हूँ तो यह देखिए मैं one finger से मैं जैसे ही देखिए गुमाता हूँ तो आसानी से देखिए हमारा कैसा यह खुल जा रहा है देखिए जैसे ही मैं finger only for में कुछ force भी नहीं लगा रहा हूँ कुछ भी नहीं एकदम easy तरीके से जब यह ज्यादा तर हो जाता है तो normally मुझे press करना पड़ता है आप वीडियो में देखिए पार होगे पर यह कितना smoothly work कर रहा है है हमारा stand जो ज्यादा तर IC का काम करते है तो उसके लिए बहुत ज्यादा best रहेगा तो इसमें जो motherboard आप रखते हो उसका ज आपने इसका quality wise तो देख लिया तो चलिए मैं देखिए आपको बताया था कि यह जो मैं पहले जो यह stand use करता था उसमें दिक्कत बहुत ज्यादा तर यह आती थी कि यह देखिए दोनों आज से मुझे बार बार इसका जो hinge उसे घुमाना पड़ता था फिर बाद में यह काम कम हो गया है उसका भी जो price है मैं आपको description में देदूँगा और इसमें भी देखिए जो 8 है 10 है जितने भी iPhone के chipset है उसको रखने का stand भी दिया हुआ है सब कुछ है और यह fingerprint जो हमारा आता है उसको रखने का stand दिया हुआ है तो इसमें plus point यह भी है पर यह मुझे मैंने मंगा का main reason यह था कि हमारा जो काम का जो timing है वो बच जाता और space भी यह कम रोकता है मैं आपको आपके वीडियो में बताऊंगा और इसका quality भी बहुत सही है जो आप काम अच्छा करते हो आपके पास ज्यादा दर काम आता है तो आपको यही stand मैं recommend करूँगा क्योंकि इसका देखि ना पड़ता था फिर बाद में motherboard फीट होता था पर यह जो है हमारा one finger से काम हो जाता है यानि कि यह देखिए इस तरीके से आराम से हमारा motherboard भी फीट हो जाएगा और कुछ जंजट भी नहीं है दोनों साइट से करने की तो चलिए मैं आपको इसका comparison करके भी बताता और एक ब चेक करके बता रहा हूँ जो कि मुझे इस तरीके से खोलना पड़ता था इसे इसको खोले फिर बाद में दोनों साइट से मुझे यह फीट करना पड़ता था आप देखिए क्योंकि मुझे सेंटर में जो काम करते हैं उसके लिए वो सेंटर बेस्ट रहता है तो यह देखिए हमारा फिट हो गया है फिर बाद में यह देखिए हमारा जो ओल्ड मदर बोड़े उसमें भी आराम से फिट हो जाता था तो इसके लिए प्लस पॉइंट यह है कि जो ओल्ड मदर बोड़े इसमें A to Z support है और इसका जो स्पेस है वो आई पिंस से ज़्यादा है तो जो यह लेना चाहिए वो यह ले जिसके पास जो ज़्यादा तर एक्सपेंसिव खरीद नहीं सकता तो उसके लिए बैटर स्टेंड है पर इसमें क्या है मुझे देखिए है मैंने डाइरिक वन फिंगर से खोला और इसे काम करने में भी आपको आसानी रहती है तो यह हमारा मदरबड परफेक्ट तरीके से फिट हो गया है और यह बिल्कुल सेफली यह देखिए कंप्लेट हो गया है और मैंने आपको वीडियो में बताया था कि यह आधे से भी कम जगा रोकता है जो कि हमारा पुराने वाला तो जो रिपेरिंग करता है जो स्पेस की ज़्यादा दिक्कत रहती है उसके लिए भी यह बेस्ट रहेगा जो माइक्रोस्कोप में काम करता है उसके लिए तो बहुत ही ज़्यादा बेस्ट रहेगा क्योंकि यह गोल सेफ में है और यह कम स्पेस भी रोकता है इसमें डिसे फिट हो जाएगे तो ये देखिए मेरा वीवो का है वो भी इंस्टन्ट और परफेक्टली ये हमारा फिट हो गया आप देखिए वीडियो में पूरा देख पार होगे कहीं से भी हमारा मदर बोड का ट्रैक या कुछ भी डैमेज हो रहां नहीं है तो इसमें ये प्लस पॉइंट ये भी है और माइनस पॉइंट भी है तो जिसको ज़्यादा थर बड़े मधर बोड काम में आते है तो ये ले नहीं पर मुझे तो लगता है ज्यादा थर अभी तो क्या न्यू मोडल लोग अबरेट हो गए है तो आपके लिए ये ही बैटर रहेगा और ये कोई भी sponsored वीडियो नहीं है तो आप इसा मत सोचना कि ये जो वीडियो है sponsored होगा तो मैं बार-बार इसकी तारीब कर रहा हूपर ऐसा नहीं है हमारा काम यही रहता है कि जो हमारे viewer है उनके पास best से best tool जाए और उनको अच्छा से अच्छा product मिले है हमारा काम यही है तो यही काम रहता है कि हम जो अच्छा होता है उसका आपको वीडियो लेकर आए और आपको suggest करे कि आपके लिए कौनसा बैटर है और कौनसा बैटर न नहीं है तो Abdi Mobile का 1K अब जल्दी complete होने वाला है तो हमारा एक 1K का family बनने वाला है उसके बाद हमको कहां से टूल लेना चाहिए कहां से नहीं लेना चाहिए उसका भी हम वीडियो लेकर आएगे जल्दी फिर उसके बाद में हम repairing का भी लेकर आएगे जो आपको उसका भी लाइक करो, share करो और और कौन से टूल या टॉपिक फे वीडियो चाहिए तो हमें comment session में comment करना और हाँ कोई एक lucky viewer हमारा कोई भी हो सकता है तो उसे हम giveaway कर देगे तो Abdi Mobile को follow करो Thanks for watching